नमस्कार दोस्तों, Sandhya veg kitchen में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज मैं आपके साथ बची हुई सब्ज़ी की बहुत ही टेस्टी रेसिपी लेकर के आई हूँ। तो इस रेसिपी को मैंने कैसे बनाया है तो चलिए देख लेते हैं।
तो ये देख लीजिए, हमने एक कटोरी सब्ज़ी ले ली है। तो ये आलू और पालक की सब्ज़ी है। तो बची हुई सब्ज़ी से आज मैं बहुत ही बढ़िया रेसिपी बनाने जा रही हूँ। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो जिसके लिए हमें एक बर्तन ले लेना है और उसमें डाल देना है आटा। तो ये गेहूँ का आटा है और ये दो कटोरी और ये तीन कटोरी। तो एक कटोरी सब्ज़ी के लिए हमने तीन कटोरी आटा लिया है। तो जितनी बड़ी वो है वही मतलब उसी नाप की ये वाली कटोरी है, उसी से हमने नाप ले लिया है। तो ये नॉर्मल गेहूँ का आटा है। अगर आप चाहें तो यहाँ पे थोड़ा सा सूजी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैं सिर्फ गेहूँ के आटे से ही बनाऊँगी। तो मैं यहाँ पर थोड़ा सा डाल रही हूँ नमक, बहुत ही कम नमक डाल रही हूँ क्योंकि सब्जी में तो ऑलरेडी नमक है। और अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ दो चम्मच के करीब तेल। तो ये वही वाला तेल है जो हम खाते हैं, जिसकी हम पूड़ी बनाते हैं, वही वाला तेल है। तो तेल की जगह आप घी का भी यूज कर सकते हैं। तो इन सारी सामग्रियों को हम पहले अच्छी तरीके से इस तरीके से मिक्स कर लेंगे। अगर आप चाहें तो तेल को स्किप कर सकते हैं, लेकिन तेल डालने से पूड़ियाँ बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही बढ़िया बनती हैं, फूली फूली सी बनती हैं। तो इसलिए हमने थोड़ा सा इसमें तेल डाल दिया है। तो ये देख लीजिए, इसमें नमक और जो हमने तेल डाला था अच्छी तरीके से मिक्स हो गया है। तो हमें ज़्यादा तेल नहीं डालना था, बस दो चम्मच ही डालना था, तो मैंने उतना ही डाला है। और अब इसमें हमें डाल देना है ये अपनी सब्जी। तो इस तरीके से हमें सब्जी को डाल देना है, पानी अभी नहीं डालना है। तो इसे हम अच्छी तरीके से ऐसे मसल करके, क्योंकि आलू के जो ये पीसेस हैं ये बड़े बड़े हैं, तो इस तरीके से आपको हाथों से ऐसे मसल लेना है थोड़ा सा। अभी पानी मत डालिएगा, पहले इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लीजिएगा। तो ये लीजिए, सारी सब्जी हमारी अच्छी तरीके से इसमें मिक्स हो गई है। तो अब हमें इसमें डालना है पानी। तो थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल करके आटे का डो अच्छी तरीके से हमें लगा लेना है। तो इकट्ठा पानी मत डालिएगा, थोड़ा थोड़ा सा डाल करके अच्छे से आपको इसका डो लगाना है। जिस तरीके से पूड़ियाँ बनाई जाती है ना, उस तरीके से आपको इसका डो तैयार करना है। तो ये देख लीजिए, आटे का हमारा डो अच्छी तरीके से लग करके तैयार हो गया है। ये आप देख सकते हैं कि मतलब कैसा हमने इसका डो तैयार किया है। तो अब हम थोड़ा सा हाथों में इस तरीके से तेल लगा करके इधर ऐसे लगा करके इसको रख देते हैं साइड में। तो इसे हम इस तरीके से ढक्कन से कवर कर देंगे और रख देंगे साइड में। और चलिए चलते हैं आगे की प्रोसेस में। दस मिनट हो गया है, आटा हमारा अच्छी तरीके से सेट हो गया है। तो चलिए हम इसकी पूड़ियाँ बनाना शुरू करते हैं। तो ये हमने एक चकला ले लिया है और अब हम आटे को इस तरीके से तोड़ेंगे और इसकी हम लोइयाँ बनाएंगे।
तो लोइयाँ हमें इस तरीके से बना लेनी है। तो लोइयाँ आप अपने हिसाब से छोटी बड़ी बना सकते हैं, जितनी बड़ी आपको बनाना है तो आप उसके हिसाब से बना सकते हैं। तो ये बहुत ही जल्दी पूड़ी बन जाती है और बहुत ही टेस्टी लगती है। तो इसे आप बच्चों को लंच में भी दे सकते हैं टिफ़िन में। ये देखिए, तो इसे आप बच्चों को लंच में दे सकते हैं। तो आपको सब्जी बनाने की भी ज़रूरत नहीं, क्योंकि ठंडियों में ना बच्चों को जल्दी से सुबह उठना और फिर उनके लिए लंच बनाना बहुत ही मुश्किल का काम होता है। तो आप उन्हें इस तरीके से पूड़ियाँ दीजिए तो सब्जी भी बनाने की ज़रूरत नहीं रहेगी और हेल्दी भी होता है, क्योंकि भाजी कम से कम बच्चे खाना पसंद करते हैं, सब बच्चे खाना नहीं पसंद करते हैं। तो इसमें हमने पालक की भाजी डाली है। तो आपको पता है कि पालक में आयरन होता है और बहुत सारे प्रोटीन होते हैं, तो इसी बहाने बच्चों को बहुत सारे प्रोटीन और आयरन आयरन भी मिल जाएगा। तो इसलिए मैं आपको यही सजेस्ट करूँगी कि आप इस तरीके से बना करके अपने बच्चों को खिलाइए, तो उन्हें पसंद भी आएगा और फ़ायदा भी करेगा। तो ये लीजिए, बातों बातों में हमने इतनी सारी लोइयां बना करके तैयार कर लिया है। तो अब एक एक लोई को हमें उठाना है और इस तरीके से सूखे आटे में डीप करना है और ऐसे चकले में रख करके और ऐसे हमें चारों तरफ से पहले ऐसे दबा लेना है। और अब हमें इसे पूड़ी को इस तरीके से बेल लेना है। ऐसे थोड़ा सा इसमें सूखा आटा और लगाएंगे। और ये लीजिए, हमारी एक पूड़ी बन करके तैयार हो गई है। तो हमें इसे ज़्यादा पतला नहीं बनाना है, इस तरीके से इसको रखना है। तो ये लीजिए, सारी पूड़ियाँ हमने तैयार कर लिया है इस तरीके से। और अब चलिए चलते हैं गैस की तरफ। तो गैस में हमने तेल चढ़ा दिया है गरम होने के लिए। तो तेल हमारा गरम हो गया है। तो अब हम इस तरीके से एक एक पूड़ियाँ इसमें डालेंगे। तो ये देखिए, पूड़ियों के लिए बिल्कुल तेल हमारा अच्छे से तैयार है। तो ये आप देख सकते हैं कि कितनी प्यारी ये फूली है हमारी पूड़ी। और अब हमें इसे इस तरीके से पलट देना है। एक पूड़ी और डालेंगे इसमें। तो इसी तरीके से सारी पूड़ियों को हमें तैयार कर लेना है।
तो ये देखिए हमारी बहुत ही टेस्टी पूड़ियाँ बन करके तैयार हैं। तो अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कर दीजिए, चैनल में पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन पे क्लिक करके और पे सेलेक्ट कर दीजिए ताकि जो भी नए नए रेसिपी के वीडियो लेकर के आती हूँ आपको सबसे पहले मिले।